सीधे रुख करेंगे अपने अन्य सहयोगी शाहनवाज अख्तर के पास, जो इस वक्त DVC और जेवीबीएनएल से जुड़ी उस बेहद महत्वपूर्ण वार्ता के बारे में हमें जानकारी देंगे, जिसमें एक समझौता हुआ है। शाहनवाज जी, आप लगातार इस पूरे खबर पर बने थे, हम थोड़े देर पहले भी चैट कर रहे थे, आपसे ही बात कर रहे थे और हम ये उम्मीद जता रहे थे कि जल्द ही शायद इस पूरे मामले का पटाक्षेप हो जाए, लेकिन ऐसे समझौते के आसार क्या आपके पास थे या फिर आपको लग रहा है कि इसके पीछे जो खाका तैयार किया गया है वो इस सरकार के हित में है, उस सरकार के हित में था या पूरे के पूरे उपभोक्ताओं के हित में? सुन पा रहे हैं क्या आप हमें? लगता है हमारे सहयोगी से हमारा संपर्क स्थापित नहीं हो पा रहा है। पुनः प्रयास करेंगे उनसे जुड़ने का और उनसे उनके कमेंट को लेने का। एक बार पुनः रुख करेंगे अपने सहयोगी शाहनवाज का, जो इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए। जी शाहनवाज, लगातार आप इस मुद्दे पर बने हुए थे, थोड़ी देर पहले भी हम बातचीत कर रहे थे और ऐसे ही आसार के बारे में आपने जिक्र किया था कि शायद उनके बॉडी लैंग्वेज को देखकर आपको ऐसा लगता है कि हाँ कुछ न कुछ समझौता होगा। किसकी जीत है, DVC की, जेवीबीएनएल की या फिर उपभोक्ताओं की?
देखिए, ये उपभोक्ताओं की जीत कही जाएगी क्योंकि उपभोक्ताओं ने लगातार दबाव बनाया हुआ था। सात जो ज़िले हैं कमांड एरिया में, जिसमें रामगढ़, हजारीबाग, कोडरमा, चतरा, धनबाद आदि शामिल हैं उसमें, तो इन तमाम ज़िलों के जो जो लोग थे, जनप्रतिनिधियों पर बहुत दबाव बनाए हुए थे। लगातार मुख्यमंत्री से भी कांटेक्ट बनाए हुए थे, मुख्यमंत्री भी बराबर अपने अधिकारियों से संपर्क में थे। और अभी-अभी जो तीन बजे आज जो बैठक हुई है उसका फलाफल ये निकला कि आगे का जो रास्ता है वो बहुत ही सुगम हो गया। अब आगे इस तरह का व्यवधान ना आए इसके लिए अधिकारियों ने एक एमओयू पे हस्ताक्षर किए हैं और जिसके मुताबिक ये तय हुआ है कि लगभग एक सौ सत्तर करोड़ रुपया जो है वो हर महीने रेगुलरली DVC को दिया जाता रहेगा, जो पिछले मार्च से ड्यू था, जिसके वजह से DVC को नाराजगी थी कि उसकी भी व्यवस्था है, उसको भी आगे खर्च है उसका, तो उसको व्यवधान का सामना करना पड़ा।
हम्म
इन तीनों महीने के जो बीच में जो डिस्ट्रप्शन हुआ है, जो चेक नहीं गया है DVC को जेवीबीएनएल से, ये आगे नहीं होगा, इसका वादा किया है जेवीवीएनएल के अधिकारियों ने खुद चेयरमैन मौजूद थे बैठक में, एमडी वितरण मौजूद थे, executive director cum transmission MD K K Verma मौजूद थे, ऋषि नंदन मौजूद थे, तमाम जो जिम्मेदार लोगों ने सिग्नेचर किया है और उस तरफ से मेंबर सेक्रेटरी ने सिग्नेचर किया है और ये वादा किया है कि इस तरह की बात आइंदा नहीं होगी, पावर डिस्ट्रप्शन नहीं किया जाएगा।
हम्म
हालांकि पावर डिस्ट्रप्शन पर बहुत देर बहस भी हुई, बहुत सारी बातें भी हुई कि जनता को परेशान करने के लिए इस तरह के डिस्ट्रप्शन की बात समझ में नहीं आए कि आखिर ऐसा क्यों किया गया, खास करके होली के मौके पे इस तरह की हरकत DVC ने की और ये धमकी दे के बाकायदा पावर कट किया, उसके बाद फिर पेमेंट लिया और उसके बाद फिर समझौता हुआ। ये सारी चीज़ें दोबारा ना हो, इस पर एक एमओयू बनाया गया है। एमओयू में बहुत सारे पॉइंट्स हैं और उन पॉइंट्स पे में एक पॉइंट्स मैंने जैसा बताया कि 170 करोड़ जो रेगुलर अमाउंट है वो जाता रहेगा, 400 करोड़ रुपया पहले ही दे दिया जा चुका है और लगभग 2000 करोड़ रुपए का मामला जो है अपीलीय पदाधिक प्राधिकार अपीलेट में पेंडिंग है, यानी ये विवाद की रकम है।
हम्म।
हो सकता है कि ये पैसे न देने पड़े झारखंड को और ये जब, जब तक ये रिजॉल्व नहीं हो जाता है तब तक रेगुलर 170 करोड़ रुपए की जो, जो माहाना किस्त है वो DVC को भेजी जाती रहेगी। और इस तरह से अभी-अभी मैसेज भी प्राप्त हो गया है DVC के जो यहाँ प्रोटोकॉल अधिकारी हैं, अभय नाम है उनका, अभयंकर, उन्होंने अभी मैसेज किया है मुझे कि DVC ने पावर को रिस्टोर कर दिया। और दूसरा मैसेज के के वर्मा का आया है, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर, उन्होंने भी ये मैसेज दिया है हमारे थ्रू एक्सक्लूसिवली हमने इस पूरे पूरे गतिरोध और पूरी मीटिंग और एमओयू और साइनिंग प्रोसेस को हमने ला, लाइव कवर किया है।
हम्म।
उन्होंने भी देखा और उन्होंने हमें मैसेज दिया।
जी बिल्कुल बिल्कुल। अब आपने अच्छी बात बताई कि जो गतिरोध था वो समाप्त हो गया है और उसके साथ ही मैसेज भी आ गया है कि DVC ने पावर रिस्टोर कर दिया है। आपकी तरफ से भी इस मैसेज की पुष्टि हो चुकी है। ये बहुत ही अच्छी बात है और उम्मीद यही करेंगे कि जिस वादे का आप जिक्र कर रहे थे, वादा किया है तो वो निभाना पड़ेगा। हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम बातचीत करने के लिए शाहनवाज आपका बेहद शुक्रिया। और फिलहाल मेरे साथ इस खास पेशकश में इतना ही, लेकिन आप बने रहिए News11 Bharat के साथ। नमस्कार।
News11 सच है तो।